हेलो फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। आज आपका कीमती समय लेते हुए हम बताएँगे कुर्ती की कटिंग एंड stitching. तो हमारा फ्रेंड्स कुछ इस तरह से कपड़ा है, ये कढ़ाई वाला, और हमने फ्रेंड्स इसको फोल्ड कर दिया। हम गले की कढ़ाई से कढ़ाई मिला देंगे, यानी कि डबल करने के लिए। तो हमने ये डबल कर दिया। तो डबल करते हुए फ्रेंड्स हम इसको कुछ इस तरह से जब हमने डबल कर दिया तो डबल हमने करने के बाद अब हम इसकी लेंथ लेंथ रखेंगे हम इसकी पैंतीस इंच पैंतीस इंच इसकी लेंथ रखेंगे। और ये हमारा पैंतीस इंच पे हमने ये निशान लगा दिया। और फ्रेंड्स इसको नीचे से जो हमारा एक्स्ट्रा है हम उसको उधेड़ देंगे लेस को। और लेस निकालने के बाद अब हम कंप्लीट रखेंगे पैंतीस इंच। तो हम इस लेस को ऊपर को उठा करके रख देंगे, तो यानी कि कंप्लीट हमारा पैंतीस इंच हो जाएगा। तो हमने इसकी लेंथ यहाँ भी पैंतीस इंच, तो हमने पैंतीस इंच यहाँ नापेंगे। हमने पैंतीस पैंतीस इंच नापते हुए और फ्रेंड्स हमने पैंतीस इंच यहाँ नापा और यहाँ हम तिहरा यानी कि शोल्डर रखेंगे छः इंच। ये हमारा बिना कॉलर का गला है, इसमें कॉलर नहीं है। तो छः इंच शोल्डर और हमने मुड्ढे रखे साढ़े छः इंच। तो हमने साढ़े छः इंच मुड्ढे रखे। चेस्ट है हमारे अट्ठारह के हमने रखे नौ इंच, तो हमने नौ इंच रखे। और ये कमर की दूरी रखते हैं हम सात इंच पे, तो हमारी कमर है चौदह इंच, तो हम रखेंगे सात इंच। तो हमने सात इंच रख दी। तो सात इंच रखते हुए जहाँ चाक खोलते वहाँ हम चेस्ट से चेस्ट से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते। तो हमने ये इस तरह से नाप लिया और एक इंच यहाँ एक्स्ट्रा ले लिया। अब हमने स्केल के द्वारा लाइन खींच देंगे। यहाँ पे भी हमने स्केल के द्वारा लाइन खींच दी और यहाँ भी। तो हमने कुछ इस तरह से लाइन खींच दी सीधी और यहाँ भी हमने लाइन खींच दी। तो जब हमने लाइन लाइन खींचने के बाद एक जो निशान है हमारा वो कटिंग का है और एक फिटिंग का है। तो एक पे हम कटिंग कर देंगे, एक पे हमारी फिटिंग रहेगी। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरह से निशान लगा लिया। अब हम ये कट कर देंगे। कुछ इस तरह से हम कट करते हुए चले जाएंगे और हमने कुछ इस तरह से कट कंप्लीट कर लिया है अपना कटिंग। और फ्रेंड्स ये हमने इस तरह से कंप्लीट हमारा हो गया। और जो हमारा फ्रंट पार्ट हो गया ये हमारा कट, अब हम बैक पार्ट कट करेंगे। तो बैक पार्ट इसी के ही अनुसार कट कर लेंगे, निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है। हम इसको रखेंगे, इसको फोल्ड किए कर लिया हमने। फोल्ड करने के बाद अब हम इसको कुछ इस तरह से रख देंगे। रखने के बाद अब हम इसको ही ऐसे ही कट कर देंगे। बहुत आसान है बैक पार्ट कट करना, यानी कि जब हमने फ्रंट का निशान लगा लिया तो बैक हम ऐसे ही रख करके कट कर देंगे। तो हमने देखो फ्रेंड्स, इस तरह से बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग के साथ हमने इसको रख लिया। और रखने के बाद अब हम इसको अच्छे से फिनिशिंग रख करने के बाद हमने इसको रख लिया। रखने के बाद अब हम फ्रेंड्स नीचे रखेंगे हम दो इंच दो इंच हम एक्स्ट्रा रख रहे हैं और दो इंच एक्स्ट्रा रखते हुए कुछ इस तरह से हम इसको बस कट कर देंगे। कट करने के बाद अब हम देखो हमने ये कट कर लिया और हमने ये इस तरह से कट कर लिया। अब हम ये हमारा जो बैक पार्ट यानी कि एक सार कर लिया हमने और ये एक हमारा बैक हो गया, एक फ्रंट। अब हम इसको अब हम अब हमने फ्रेंड्स इस तरह से एक लाइन खींच देंगे। अब यहाँ हम कंप्लीट हमारा कट हो गया। अब हम बाजू कट करेंगे। बाजू के लिए हम फोल्ड कर रहे हैं। बाजू के लिए हम कुछ इस तरह से फोल्ड कर देंगे और इस तरह से हमने बाजू का कट कर रहे हैं, यानी कि और बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग के साथ हम इसको फोल्ड कर लेंगे। अभी तो ये हमारा सिंगल फोल्ड है, अब हमने डबल फोल्ड कर लिया। तो यानी कि हमारी चार तय बन चुकी। जब हमारी चार तय बन चुकी कुछ इस तरह से, अब हमारे ये चार तय हो चुकी कंप्लीट। अब हमने यहाँ मोहरी रख रहे हैं, यानी कि पाँच इंच पाँच इंच मोरी रख रहे हैं हम। जब हमने पाँच इंच मोरी रख दी तो हम इसको कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। इस तरह से हमने कट कर लेंगे। और लंबाई रखी हमने इसकी दस इंच। हमें अम्ब्रेला वाले आस्तीन बनानी है तो हमने इसको दस इंच ही रखेंगे। तो हमने इस तरह से दस इंच रखने के बाद अब इसको कट कर लिया यहाँ से भी। और फ्रेंड्स अब हम कट करेंगे अम्ब्रेला। अब हम कट करने जा रहे हैं अम्ब्रेला। अम्ब्रेला को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो ये हमने कुछ इस तरह से फोल्ड कर लिया, इस तरह से। और अब हम अम्ब्रेला बाजू कट कर लेंगे। जब हम अम्ब्रेला बाजू कट करेंगे तो हमने इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब हम, अब हमने यहाँ इस तरह से रख लेंगे। अब ये हमने बिल्कुल नाप उप के हमने अच्छे से अब ये हमने कुछ इस तरह से नाप लिया और अपनी बाजू बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको कट कर लेंगे। तो ये हमने इस तरह से रखने के बाद अब हम इसको कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। तब हम इसको यहाँ से कट कर लेंगे और इसकी लंबाई हमने नाप ली। अब हम इसको रख करके इधर कट करेंगे। अब ये हमने हमारी बाजू हो चुकी कट कुछ इस तरह से। अब यहाँ से भी हम कट कर लेंगे। ये हमारी बाजू है और इसको इस पे रख देंगे हम कुछ इस तरह से यहाँ। और हम कट, इसको भी कट कर लेंगे। अब देखो फ्रेंड्स, हमारी ये बाजू हो चुकी, यहाँ कट कर लेंगे। अब देखो हम इसको टेट्रॉन रख लिया हमने और गला इस तरह से ही सिलते चले जाएँगे। और ये कुछ इस तरह से हमने सिल लिया। यहाँ इसको कट कर देंगे, छोटे छोटे हम कट लगा लेंगे फोल्ड कर, फोल्ड करने के लिए। अभी हमने कुछ इस तरह से हम इसको कट लगा देंगे। अब देखो फ्रेंड्स, हम इसको फोल्ड कर दिया हमने इस तरह से ही और इस तरह से अच्छी फिनिशिंग के साथ हम फोल्ड कर लेंगे। और इसको जहाँ तो हम इसके किनारे किनारे सिलाई लगाते जाएँगे।
और ये हमने कुछ किनारे किनारे सिलाई लगाते जाएँगे। देखो फ्रेंड्स, हमारा गला कुछ इस तरह से बन गया। अब हम यहाँ उरेबी पट्टी काट रहे हैं कुछ इस तरह से। बैक के गले के लिए उरेबी पट्टी हम कट कर रहे हैं। और अब हम देखो डेढ़ इंच की उरेबी पट्टी कटती है। और हमने इस तरह से ही उरेबी पट्टी कट करने के बाद इसको ज्वाइंट कर लेंगे। तो हमने कुछ इस तरह से ज्वाइंट कर ले। और ज्वाइंट करने के बाद अब हम अब देखो यहाँ भी कट करके हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो हम इसमें से ही बैक पार्ट का गला बना देंगे। अब हम यानी कि गला उठाएँगे और इसको सिलेंगे। कुछ इस तरह से हम इसको फोल्ड करते हुए यहाँ सिल के लिए आएँगे। बस इस तरह से हम सिलाई लगाते जाएँगे। अब देखो फ्रेंड्स, हमने यहाँ सिलाई लगा दी और सिलाई लगाने के बाद अब हम इसके छोटे छोटे कट मार लगा लेंगे। तो छोटे छोटे कट लगाते हुए अच्छी फिनिशिंग के साथ हम किनारे किनारे सिलाई लगाते जाएँगे। इससे हमारी गले का अच्छा लुक आएगा। तो हमने किनारे किनारे सिलाई लगा दी। सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरह से हमने इसको कंप्लीट कर लिया। अब हम इसको इस तरह से यानी कि तुरपन कर देंगे। तुरपन करने से ये हमारा इस तरह से फोल्ड हो जाएगा। अब हम कंधे जो तीरा है वो उसको ज्वाइंट कर लेंगे, यानी कि शोल्डर। अब हम शोल्डर ज्वाइंट कर रहे हैं कुछ इस तरह से। तो हमने शोल्डर ज्वाइंट कर लिए। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और मेरे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो आपको मिलती रहे। और मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट में ज़रूर लिख करके भेजना। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरह से लेस रखते हुए जाएँगे अपने दामन पे। तो हमने इस तरह से लेस रख दी और ये सिल दिया। तो हमें बिल्कुल कंप्लीट पैंतीस इंच चाहिए, तो हमने उसके अनुसार ही ये लेस हमने लगा दी।
कुछ इस तरह से। तो हमने इस तरह से लेस लगा दी। अब देखो फ्रेंड्स, हमने ये बाजू बाजू को हम अम्ब्रेला बाजू है हमारी तो हमको, हम इसको इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद अब हम कुछ इस तरह से, अभी इस तरह से ही हम सिल लेंगे और इसको जो फोल्ड करते हैं किनारा, उसको फोल्ड कर लेंगे। देखो ये हमारी अम्ब्रेला बाजू इस तरह से, तब हम इसको उल्टे के साइड ही इस तरह से फोल्ड करते जाएँगे। कुछ इस तरह से हम इसको फोल्ड करते करते चले जाएँगे। तो हमारी ये बाजू फोल्ड हो रही है, यानी कि अम्ब्रेला आस्तीन है हमारी ये। अभी हमने अपनी बाजू कुछ इस तरह से ही सारे फोल्ड कर ली। सिलाई जहाँ हमारा उल्टा है तो उल्टे की साइड ही हमने ये फोल्ड करी फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से। अब हम बाजू लगाएँगे, अपने कुर्ते पे बाजू लगाएँगे, देखो कुछ इस तरह से। अब हमने उल्टे की साइड उल्टी रख दी और सीधे के साइड सीधी। तब हम इस तरह से बाजू लगा देंगे। अभी हमने इस तरह से बाजू लगाने के बाद तो हमने फ्रेंड्स कुछ इस तरह से बाजू लगा दिए। तो हमने फ्रेंड्स कुछ इस तरह से बाजू लगाने के बाद अब मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक।